स्टूडेंट्स, मेरा नाम vishvajeet Chhatwani है, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट रहा हूँ और अभी असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ गवर्नमेंट कॉलेज में। इन दिनों में हमारी junior accountant and TRA की तैयारी चल रही है और हमने जो सब्जेक्ट ले रखा है वो है ऑडिट। आज हम टॉपिक पढ़ेंगे ऑडिट प्लान एंड प्रोसीजर। तो ये रहे 10 MCQ आपके सामने। पहला क्वेश्चन कहता है डैश डैश अंकेक्षण साक्ष्य प्राप्त करने की एक विधि है। अवलोकन, निरीक्षण, संगणना, उपरोक्त सभी। आराम से, क्योंकि मुझे कोई जल्दी नहीं है, होप आपको भी जल्दी नहीं होगी। देखिए ऑडिट हम क्यों करते हैं? क्योंकि हम किसी के अकाउंट्स की जांच करते हैं कि अकाउंट्स उसके ओके हैं या नहीं। अब उसके अकाउंट्स ओके हैं या नहीं ये हम मन से तो मानेंगे नहीं, उसको हम जांचेंगे। तो जांचने की कुछ टेक्निक्स होंगी, ठीक है। तो टेक्निक में जैसे एक टेक्निक होती है अवलोकन। अवलोकन में क्या है, हम वहाँ जाएंगे और जाके देखेंगे कि वहाँ पे इंटरनल कंट्रोल सिस्टम है कि नहीं, वहाँ पे वो स्टॉक की काउंटिंग करते हैं तो कैसे करते हैं, वो शाम को कैश काउंट करते हैं तो कैसे काउंट करते हैं, ठीक है। तो अवलोकन में हम वहाँ जाके उनको ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, ऑब्जर्वेशन। निरीक्षण, इंस्पेक्शन में क्या होता है, हम उनके जनरल लेजर, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी अग्रीमेंट्स हैं, चालान्स हैं, उन सबको देखते हैं, उसका इंस्पेक्शन करते हैं, चाहे वो फिजिकल फॉर्म में हो चाहे डिजिटल फॉर्म में हो, हम उनको इंस्पेक्शन करते हैं। इंस्पेक्शन हम असेट्स भी देखते हैं कि वहाँ असेट्स हैं या नहीं। एक होता है संगणना, कंप्यूटेशन में क्या होता है, उन्होंने जो कैलकुलेशंस किए हैं उसे हम चेक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने एक पर्टिकुलर, जैसे अपन रैंडमली कोई भी एक दिन उठा लिया, उस दिन हमने सारे सेल्स के जो वाउचर है उसकी जोड़ लगाई, फिर देखा कि उतनी ही जोड़ इन्होंने वहाँ पे सेल्स बुक में लिखी है या नहीं, ठीक है। तो इस तरह से हम कुछ कैलकुलेशंस करके देख लेते हैं, किसी पन्ने का रैंडम ही जोड़ बाकी निकाल के देख लिया, फिर देखा बैलेंस आगे ले गए या नहीं ले गए, तो कुछ कैलकुलेशंस करते हैं। ये सब क्या तरीके हैं, ये सब आपके एविडेंस कलेक्ट करने के तरीके हैं, साक्ष्य कलेक्ट करने के तरीके हैं। साक्ष्य में सामने आ सकता है कि हाँ सारी चीज़ें ओके हैं, सामने आ सकता है कि सब गड़बड़ चल रहा है या कुछ भी मिक्स काइंड ऑफ भी चीज़ आ सकती है, ठीक है। तो अंकेक्षण साक्ष्य करने की ये सब, ये सब विधियाँ होती हैं। तो इसका answer all of the above रहने वाला है, ये इसका आंसर है all of the above. By the way ये क्वेश्चन पिछले वीडियो में भी था और ये स्लाइड भी पिछले वीडियो में थी, तो जस्ट टू मेक श्योर कि आपने पिछले वीडियो देख लिए हो और ये भी कि आप देख रहे हैं तो अगली बार आते ही क्वेश्चन लगा पाए या नहीं लगा पाए। वैसे ऑडिट एविडेंस कलेक्ट करने की बहुत सारी टेक्निक होती हैं, जैसे फिजिकल एग्जामिनेशन में, फिजिकल एग्जामिनेशन बेसिकली असेट्स के लिए यूज़ होता है, या वहाँ जाएंगे देखेंगे सारे असेट्स हैं कि नहीं, उनके ओनरशिप के पेपर हमारे पास हैं, उनका कब्जा हमारे पास है, मोर्गेज तो नहीं है। कंफर्मेशन में आप बाहरी पार्टी से कंफर्म कर सकते हो कि सर हमारे यहाँ पचहत्तर हज़ार रुपये बैलेंस बोल रहा है, आपका पचहत्तर हज़ार ही है या कम है, या उन्हीं से पूछ लो कितना बैलेंस चल रहा है। इंस्पेक्शन जैसे मैंने बताया कि वहाँ जाके जो लेजर्स डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं उनको आप इंस्पेक्शन कर लो। एनालिटिकल प्रोसीजर एक बहुत ही मैथमेटिकल है, उसमें जैसे पिछले साल की सेल कितनी थी, प्रॉफिट कितना था, पिछले साल कितने मजदूर थे, वेजेस का बिल क्या था, इस साल वेजेस का बिल क्या है, तो हम चीज़ों को कोरिलेट करते हैं कि भाई एकदम से क्या होता है रैंडम फ्लक्चुएशन ना आ जाए। मान लीजिए पिछले साल का सैलरी का बिल था मान लीजिए चालीस लाख रुपए और इस साल सैलरी का बिल आ रहा है साठ लाख रुपए, तो इतना कितना सैलरी हो गया।
या तो हो सकता है धंधा बढ़ा हो, पर धंधा अगर नहीं बढ़ा तो फिर सैलरी कैसे बढ़ गया, और बढ़ा तो इतना कितना बढ़ गया। इसी तरह से हम क्लाइंट से इंक्वायरी कर सकते हैं, बैंक से क्रॉस इंक्वायरी कर सकते हैं। आपका मन नहीं मान रहा तो आप रिकैलकुलेशन कर लो, मन तो क्या नहीं मान रहा, कुछ पन्नों की तो रिकैलकुलेशन करनी ही चाहिए। री परफॉर्मेंस, री परफॉर्मेंस में आप उसको बोलो कि यहाँ सौदा स्टार्ट हुआ, सौदा स्टार्ट होने से लेके एंड तक आप बताओ आप क्या करते हो, तो हम उनका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम देखते हैं कितना वीक है, उसमें फ्लॉ यानी कोई दोष है या नहीं है। और ऑब्जर्वेशन में आप, जैसे मैंने बताया कि आप वहाँ जाके देखो कि वो स्टॉक काउंट कैसे करते हैं, या स्टॉक को वैल्यूएट कैसे करते हैं, या वो डेप्रिसिएशन किस आधार पे लगाते हैं, इस तरह की चीज़ें। इन सबसे आपको बहुत एविडेंसेस मिलेंगे। जैसे एविडेंसेस समथिंग, जैसे पुलिस वाला होता है वो किसी मामले की जांच करता है तो वो क्या करेगा, तो वो जो जो करेगा एक पुलिस वाले की तरह सोच लो, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, अंकेक्षण योजना तैयार करते समय लेखा परीक्षक को उस पर विभिन्न विधानों द्वारा आरोपित, यानी आरोपित का मतलब होता है इम्पोज या लगाए गए डैश डैश का पता लगाना चाहिए। तो ये जैसे मैंने बताया कि टॉपिक का नाम है ऑडिट प्लान एंड प्रोसीजर। तो जब आप ऑडिट प्लान तैयार कर रहे हो तो बीइंग एन ऑडिटर, आप एक ऑडिटर हैं, आप एक संस्था का आपको इंगेज आएगा, काम आएगा, वो मान लो एक कंपनी है, वो आपको कहेगी कि आप आइए साहब, आप हमारे यहाँ ऑडिट कर लीजिए। आप उसको एक स्लॉट देंगे कि सर मैं जून के पहले हफ्ते और पहले और दूसरे हफ्ते में आपकी ऑडिट कर दूंगा। आप वहाँ जाएंगे, उनका सिस्टम समझेंगे, सिस्टम समझने के बाद आप प्लान करेंगे। प्लान करते समय आपको और क्या देखना चाहिए, आपको ये देखना चाहिए कि जो डिफरेंट एक्ट हैं, जो अलग-अलग कानून हैं, उन्होंने आपकी क्या जिम्मेदारियां तय की है, और एक ये कि आपके क्लाइंट ने आपको किन शर्तों पे एंगेज किया है या किन शर्तों पे आपको अपॉइंट किया है। मैं फिर कहता हूँ, आप जब ऑडिट प्लान बनाएंगे तो पहले आप ये समझ लीजिए कि आप किस तरह का ऑडिट करने जा रहे हैं। स्टैट्यूटरी ऑडिट है जो करना ज़रूरी है। स्टैट्यूटरी ऑडिट में क्या होता है, सामने वाला आपका स्कोप लिमिट नहीं कर सकता। स्टैट्यूटरी ऑडिट में जो जो काम आपको करने हैं वो करना ही है, भले क्लाइंट अगर कहता है नहीं डेप्रिसिएशन क्रॉस चेक करने की ज़रूरत नहीं है, कैश बुक को देखने की ज़रूरत नहीं है, पर आपको याद रखना है कि जो काम आपको करने हैं वो करके ही आने हैं, ठीक है। तो स्टैट्यूटरी ऑडिट में आप याद रखिएगा वो आपका कार्य क्षेत्र सीमित नहीं कर सकता। पर अगर वो प्राइवेट ऑडिट है तो वो जो जो बोलेगा आपको उसके साथ बात समझनी पड़ेगी कि हाँ ये ये ऑडिट ज़रूरी है। लेकिन साथ ही साथ आपको जो भी कानून है, जैसे मान लीजिए लेबर लॉज हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि लेबर लॉज फॉलो हो रहे हैं या नहीं, मिनिमम वेजेस दिया जा रहा है या नहीं, प्रोविडेंट फंड या ईएसआई के एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस के प्रावधान फॉलो हो रहे हैं या नहीं, टीडीएस काटा जा रहा है प्रॉपर या नहीं, जीएसटी के रिटर्न प्रॉपर भरे जा रहे हैं या नहीं। इस तरह के मतलब कितने ही लॉ हैं अपने तो देश में, कानूनों का भंडार है, तो उन वो कानून फॉलो हो रहे हैं या नहीं। तो क्या बात कही मैंने कि जब आप ऑडिट का प्लान करें तो प्लान करें तो एक तो ये रख लीजिए कि आपको किन शर्तों पे अपॉइंट किया है। एक तो टर्म्स ऑफ अपॉइंटमेंट समझ लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि वो केवल पी एंड एल का ऑडिट करवाना चाहे, हो सकता है वो केवल कैश बुक का ऑडिट करवाना चाहे, हो सकता है केवल वो बैलेंस शीट का ऑडिट कराना चाहे। तो एक तो आपके उसके साथ टर्म्स ऑफ अपॉइंटमेंट क्या तय हुए हैं, और दूसरा, दूसरा आप ये देख लीजिए कि आ, जो अलग अलग लेजिस्लेशंस हैं, अलग अलग कानून हैं, उन्होंने आपकी कौन सी जिम्मेदारी बताई है? क्योंकि कल को क्या है, आप ऑडिट लेके आ गए, कल को फिर गड़बड़ निकल गई तो फिर आपको जिम्मेदारी, जिम्मेदार ठहराया जाएगा। उसमें फिर दो तरह की लाइबिलिटीज़ क्रिएट हो जाती है, एक सिविल लाइबिलिटीज़ होती है, एक क्रिमिनल लाइबिलिटीज़ होती हैं। मतलब ऑडिटर के ऊपर आँच आ जाएगी कि आप अपना काम ढंग से नहीं किया और दुनिया आपके भरोसे पे रह गई, गलत लोन उठ गया, शेयर होल्डर्स में गलत डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट हो गया, तो आपके ऊपर भी आँच ना आ जाए तो कंपनी लॉ वगैरह, पार्टनरशिप लॉ वगैरह, उन सब का भी आपको ध्यान रखना चाहिए प्लान करते समय। मैं थोड़ा सा आपको ज़्यादा समझा रहा हूँ इसलिए कि अगर आप इसको पढ़ने के बाद पढ़ते हैं तो चीज़ आपको जल्दी समझ में आ गए। अगर आप पढ़ के आए हुए हैं और ये चीज़ें आपकी सुनी हुई है तो जस्ट आप फटाफट से आंसर देखिए, आंसर टिक कीजिए और अगले पे थोड़ा सा स्किप कर लीजिएगा या फास्ट फॉरवर्ड कर लीजिएगा, ठीक है। जो लोग बहुत पहली बार सुन रहे हैं, क्योंकि जूनियर अकाउंटेंट एग्जाम, हालांकि ऑडिट में बता दूं कि जूनियर अकाउंटेंट एग्जाम में भी होता है, स्कूल लेक्चरर कॉमर्स कहीं का भी हो उसमें ऑडिट होता ही होता है। और भी जहाँ जहाँ जूनियर अकाउंटेंट होते हैं, जो बिजली विभाग की भर्तियाँ आती हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हुआ या बीकॉम लेवल, एमकॉम लेवल, इन सब में ऑडिट पढ़ा जाता है, ठीक है। तो बहुत ही मतलब वाइडली एक्सेप्टेड सब्जेक्ट है और बहुत ज़रूरी सब्जेक्ट भी है। ये कि तो दाल रोटी उससे चल रही है सच्ची में। निम्नलिखित में से कौन सा बाहरी ऑडिट साक्ष्य नहीं है? तो ऑडिट एविडेंस, तो एविडेंस कहाँ से हो सकता है? एविडेंस इंटरनल भी हो सकता है, एविडेंस एक्सटर्नल भी होता है। अभी आपको एग्जाम्पल समझ में आएगा। बैंक विवरण, आप बताओ बैंक स्टेटमेंट कहाँ से मिलता है आपको? बाहर से। तो ये कौन सा हुआ? एक्सटर्नल एविडेंस। क्रय बीजक, परचेज इनवॉइस। अब परचेज इनवॉइस सोचो, हम परचेज करके लाएंगे तो बिल बिल सामने वाला बनाएगा, ठीक है। तो वो भी जो परचेज इनवॉइस आपके पास है वो एक्सटर्नल एविडेंस है। माल आप खरीद के लाए हो, बिल भी हमने चुकाया है, लेकिन जो बिल बन के आएगा वो तो बाहर से आएगा ना, यानी उसमें हमारा मैन्युपुलेशन नहीं हो सकता। मैन्युपुलेशन का मतलब होता है छेड़छाड़, उसमें गड़बड़ नहीं हो सकती, एक बार के लिए नहीं हो सकती। अब होने को तो देखो परचेज इनवॉइस में भी गड़बड़ होती है, इतने का बिल बनाना, वो फ़ोन सुनने के बाद तो इतने का बिल बना देगा, लेकिन वो थोड़ा सा मुश्किल है। एक तो होता है मैं खुद बिल काटूँ तो जितनी मर्जी उतने का काटूँ, कौन पकड़ने वाला है, लेकिन परचेज बिल के साथ मैनिपुलेशन में आपको थोड़ा सा आ, पेन लगेगा थोड़ा सा। तो बात नियम की है, नियम कैसे तोड़ा जाता है उस पर मैं अभी आपसे बात नहीं करता। अभी मैं केवल आपसे ये कह रहा हूँ कि परचेज इनवॉइस जो होता है वो एक्सटर्नल एविडेंस होता है। बाहरी पुष्टि, इसमें नाम ही आ गया बाहरी पुष्टि, एक्सटर्नल कंफर्मेशन। जैसे आप बैंक से स्टेटमेंट निकलवा रहे हो या एक्सटर्नल कंफर्मेशन हो रहा है, आप डेटर से पूछ रहे हो कितना बैलेंस चल रहा है क्या, क्रेडिटर से पूछ रहे हो कितना बैलेंस आपका बाकी है, तो वो एक्सटर्नल कंफर्मेशन है। मान लो एम्प्लॉय से पूछ लिया तेरी सैलरी बाकी चल रही है क्या, तो ये सब आपके एक्सटर्नल है। लेकिन जो सैलरी शीट आप बनाते हैं, जो सैलरी शीट बनाते हैं कि जैसे मैंने पाँच लोगों को पच्चीस हज़ार रुपये दिए, या आप ये कहो ये एक लेबर अट्ठारह दिन आया और हर दिन के हिसाब से मैंने इसको पाँच सौ रुपये दिए, तो अब यहाँ पे आप अच्छे से समझ रहे हो कि ये चीज़ पकड़ पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि अट्ठारह दिन आया या नहीं आया, क्योंकि ऑडिट तो करने आप आप गए हो और बिल तो जुलाई अगस्त पिछले साल का है, कि ऑडिट अब हो रही है, तो फिर आप कैसे पता लगाओगे? फिर ये एक्चुअली क्या है, इंटरनल एविडेंस है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है सर?
एक्सटर्नल एविडेंस की रिलायबिलिटी यानी विश्वसनीयता ज़्यादा होती है, इंटरनल एविडेंस की रिलायबिलिटी थोड़ी सी कम होती है। तो, तो ये है कि जब आप रिपोर्ट बनाएंगे, एंड में आपको रिपोर्ट देनी होती है, आप ऑडिटर की तरह सोचो, जब आपको ऑडिटर देनी होती है तो आप जितने ज़्यादा बाह्य साक्ष्य कलेक्ट कर पाएँ, जितने ज़्यादा एक्सटर्नल एविडेंस कलेक्ट कर पाएँ, उतनी आपकी ओपिनियन सही जाने के चांसेस हैं। और अगर आपकी ओपिनियन मोर और लेस या अधिकतर कहें इंटरनल एविडेंसेस पे बेस्ड है तो वो थोड़ी सी बायस हो सकती है, या उसमें एक अंकेक्षण जोखिम होता है या गलत सूचना का जोखिम बोलते हैं उसको, के चांसेस बढ़ जाते हैं। होप मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा समझा रहा हूँ तो आप समझ रहे होंगे और अच्छा लग रहा होगा आपको। निम्नलिखित में से कौन सी मद या मदें परीक्षण जांच के लिए उपयुक्त नहीं है? तो देखो एक वर्ड होता है टेस्ट चेकिंग। पहले बेसिकली यूँ समझो कि टेस्ट चेकिंग क्या होता है। टेस्ट चेकिंग ये होता है कि मान लीजिए आप जून 2023 में ऑडिट करने गए हैं और ऑडिट कर रहे हैं आप 22-23 वर्ष का, पूरे एक साल का ऑडिट कर रहे हैं। अब मान लेते हैं कि पूरे साल में 500 परचेज के ट्रांजेक्शन हुए। अब सही तरीका कह लो, सही तरीका तो ये होता है कि आपको 500 के 500 बिल देखने चाहिए, एक एक बिल उठाओ फिर उसे परचेज बुक में जांचो, इस तरह से। मान लीजिए कि इस साल आपने अट्ठारह सौ सेल के बिल काटे हैं। सही तरीका तो होता है कि संगणना करो, जिसको सेंसस बोलते हैं, उसमें अट्ठारह सौ का अट्ठारह सौ बिल को देखो आप पूरा। लेकिन आप भी समझते हो कि आपको दस दिन में ऑडिट निपटानी है, पंद्रह दिन में ऑडिट निपटानी है, तो ये पॉसिबल नहीं है इतने इतने सारे बिल देखने हैं। तो मैं खाली परचेज और सेल के बिल ही बात कर रहा हूँ। तो फिर अपन क्या करते हैं, अपन रैंडमली बिल उठा लेते हैं। जैसे पाँच सौ बिल परचेज़ किया ना, तो अपन ने रैंडमली मान लो पंद्रह बिल उठा लिए, अलग अलग तारीखों से, अलग अलग हफ्तों महीनों से। अगर वो बिल ओके हैं, अगर वो पंद्रह बिल जो अपन ने रैंडम रैंडम बोलते हैं यादृच्छिक रूप से या दैवीय तौर पे, तो अगर वो अपन ने पंद्रह बिल देखे वो ओके पाए, तो अपन इस कंक्लूजन पे पहुंच सकते हैं कि फिर सारे ही बिल ओके होंगे। ये जैसे अट्ठारह सौ बिल हैं, तो आप दस परसेंट का सैंपल साइज मानो तो आपने एक सौ अस्सी बिल, एक सौ अस्सी भी बहुत ज़्यादा हो गए, नब्बे बिल ही ले लो, बहुत है, नब्बे बिल आप उठा के देख लो, आप देख लो, मतलब आपका जो स्टाफ होगा जो ऑडिटर के पास काम करता है, या तो उसका स्टाफ होता है, या जो बच्चे ट्रेनिंग करते हैं सीए की, आरटी क्लर्क बोलते हैं उनको, वो बच्चों को आप काम दे दो, तो वो नब्बे बिल रैंडम उठा के देख लेंगे। गड़बड़ मान लो नब्बे में से अट्ठासी बिल तो ओके आए, दो बिलों में थोड़ी सी गड़बड़ आई, तो आप समझ सकते हैं कि अब और क्या करना है, वो उस पर अलग बात करेंगे। समझाना क्या चाहता हूँ कि जो बिल बहुत ज़्यादा संख्या में होते हैं उनके लिए आप कंप्लीट कैलकुलेशन या संगणना नहीं कर सकते, उसमें आपको ऐसे रैंडम चेकिंग ही करनी पड़ती है, जिसको टेस्ट चेकिंग बोलते हैं, जिसमें आप रैंडमली कहीं से भी कुछ उठा लेते हो वो। अब ये क्वेश्चन ये था कि किस मामले में आपको टेस्ट चेकिंग नहीं करनी चाहिए, तो जो परचेज के ट्रांजेक्शन है मैं कहूँगा आप टीसी करो, टेस्ट चेकिंग करो। सेल के ट्रांजेक्शन में भी आप टेस्ट चेकिंग करो, एक एक ट्रांजेक्शन के पीछे जाने का कोई मतलब नहीं है। Balance sheet item, balance sheet item के अंदर आपको टेस्ट चेकिंग नहीं करनी चाहिए। जैसे बैलेंस शीट में एक तरफ क्या होता है, असेट्स होते हैं, नहीं भी आपकी संपत्ति है, कैश है, तो देखो कैश उतना है या नहीं गले में, उतने ही दिन कैश बुक है या नहीं। बैंक बैलेंस लिखा है मान लीजिए ढाई लाख रुपए का, तो ढाई लाख रुपए उस दिन देखो बैंक में है कि नहीं।
तो वहाँ की बैलेंस शीट में कितनी आइटम होंगी, बीस पच्चीस तीस आइटम होंगी, उसको आप एक एक चीज़ को चेक करो, ठीक है। तो बैलेंस शीट एक कंक्लूजन होता है, उसको आप अच्छे से देखो। या लाइब्रेरी साइड में जो आपको दिख रही है creditor, bank overdraft, outstanding expenses, उनको आप टेस्ट चेक मत करो कि जैसे जैसे टेस्ट चेक का तो मतलब क्या हुआ कि लाइब्रेरी साइड में केवल आपने क्रेडिटर्स जांच लिए और क्रेडिटर्स में से भी केवल पाँच क्रेडिटर जांच लिए, और बैलेंस शीट की फिक्स्ड एसेट्स, फिक्स्ड एसेट में पचास आइटम हो सकती है, आपने केवल मशीन मशीन देख ली, ऐसे मत करो। बैलेंस शीट के आइटमों में आप टेस्ट चेक मत करो, वहाँ तो आप सारी आइटमें जा जा के देखो, एक बार के लिए डिटेल से देखो। तो यहाँ पे टेस्ट चेकिंग अच्छी नहीं है। तो ये क्या हो क्या रहा है सर, हम ऑडिट कैसे करते हैं, ऑडिट का मकसद क्या होता है, तरीका क्या होना चाहिए, उस तरीके को सीख रहे हैं। जैसे आप पुलिस वाले बन गए पढ़ाई लिखाई करके, फिर आपको एक सीखने को मिलेगा कि पुलिस वाला किसी केस को इन्वेस्टिगेट कैसे करता है, या एक डॉक्टर होता है तो वो अपने मरीज को इन्वेस्टिगेट कैसे करता है, कैसे सजेस्ट करता है। तो कागज़ पढ़ने के बाद आपको फील्ड में काम करना होता है, तो ऑडिटर के साथ ऐसा ही होता है, ठीक है। उसके बाद ये टफ क्वेश्चन है, डैश डैश समय पर और दैनिक आधार पर लेखा परीक्षा, अंकेक्षण शब्द बोलो या लेखा परीक्षा शब्द बोलो एक ही है जिसमें आप कंफर्टेबल हो। डैश डैश समय पर और दैनिक आधार पर लेखा परीक्षा कार्य के कुशल एवं प्रभावी समापन के लिए विशिष्ट दिशा निर्देश और निर्देश हैं ताकि अंकेक्षण जोखिम को कम किया जा सके। अब आपको इन चारों में से कोई एक वर्ड है तो उसका तरीका वैसे होता है, एक वर्ड है, ये तो खैर बहुत बड़ा सेंटेंस है, तो वर्ड चिपका लो, चिपका के लाइन बोलो। मैं तो यही तरीका लगाता हूँ कि कभी ऐसा क्वेश्चन आए तो जो रिक्त स्थान की पूर्ति वाला होता है उसमें वर्ड को चिपका के लाइन बोलो, और कौन सी लाइन आपको बहुत सही लग रही है, बिल्कुल सही साउंड कर रही है, वो उसका आंसर होता है। तो अंकेक्षण योजना के साथ ये सही शब्द जाएगा, अंकेक्षण रिपोर्ट के साथ जाएगा, अंकेक्षण कार्यक्रम के साथ जाएगा, या अंकेक्षण प्रमाण पत्र के साथ जाएगा। तो इसमें रिपोर्ट जैसी कोई बात नहीं है, ना कोई सर्टिफिकेट जैसी बात है। ए और सी में बहुत क्लोज मुकाबला है, सच्ची में बहुत क्लोज मुकाबला है। अभी इसका वैसे आंसर ए है कि ऑडिट प्लानिंग। अब ऑडिट प्लानिंग क्या होती है, देखिए आप प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग क्यों करते हैं, ताकि आपकी ऑडिट एक तो समय पे होवे, समय पे होवे, कुशलता से होवे, समय पे होवे, कुशलता से होवे। उसमें आप कब कब क्या क्या करेंगे, कौन कौन क्या क्या करेगा। अब ये जब मैं बोलता हूँ ना कब कब कौन कौन क्या क्या करेगा, ये ऑडिट कार्यक्रम में भी होता है, अंकेक्षण कार्यक्रम में भी तय होता है कि कब कौन सा काम कौन शुरू करेगा, कहाँ ख़त्म किया जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा क्लोज टाई वाला क्वेश्चन है, लेकिन मैंने जहाँ से क्वेश्चन उठाया है उसमें यही था इसका कि अंकेक्षण योजना से हम क्या चाहते हैं कि हम अपनी ऑडिट समय पे समाप्त कर सकें, समय पे समाप्त कर सके, ओवरऑल ऑडिट भी समय पे समाप्त कर सके, और डेली भी हमारा काम समय पे समाप्त होवे। काम जो है वो केवल ख़त्म ही नहीं करना है, वो कुशलता और प्रभावी तरीका से इफेक्टिवली हम ख़त्म कर सकें। ऑडिट के रिस्क को हम मिनिमम करना चाहते हैं कि हमसे गलत ओपिनियन ना चली जाए, मतलब चीज़ सही है तो हम सही बताएं, गलत है तो गलत बताएं, हमारी राय गलत ना हो जाए।
इसके लिए जो विशिष्ट दिशा निर्देश निर्देश होते हैं, इंग्लिश में कहता है, अगर मैं ऑडिट प्लानिंग शब्द चिपका के बताऊं तो audit audit planning is the specific guidelines and directions for efficient and effective completion of the audit work on timely and daily basis so as to maintain audit risk. तो ये ऑडिट प्लानिंग के साथ ये सही लाइन जा रही है। तो ये टफ क्वेश्चन था, एनीवेज आप कोई बात नहीं, उल्टे पुल्टे क्वेश्चन भी देखेंगे तो समझेंगे। तो आगे अभी पांच क्वेश्चन और आने हैं, ये ऑडिट प्लानिंग वाला था। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, हमारा टीचिंग स्टाइल आपको पसंद आता है, तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए। Commerce Point नाम से हमारा ऐप है, प्ले स्टोर पे इजीली मिलेगा, डाउनलोड कर लीजिए। अभी जैसे जूनियर अकाउंटेंट एग्ज़ाम एक्सपेक्टेड है तो हमने उसके लिए तीन तरह के प्रोडक्ट तैयार किए हैं और मैं आपको उसके बारे में बताना चाहता हूँ। जस्ट देखिएगा। अगर आप एक बहुत सिंपल छोटे से कोर्स से स्टार्ट करना चाहें और क्या वैल्यू मिलेगी वो देखना चाहें तो एक हमारा निन्यानवे रुपये का कोर्स है, उसमें हमने सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन बैंक दिए हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप अकाउंट्स का क्वेश्चन बैंक देखना चाहते हैं, आपका अकाउंट्स तैयार हो गया है, उसका क्वेश्चन बैंक हम आपको मात्र निन्यानवे रुपये में प्रोवाइड कराएंगे। उसके अंदर आपको पंद्रह सौ क्वेश्चन मिलेंगे, पंद्रह सौ से इनफैक्ट ज़्यादा ही होंगे, और वो क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश में होंगे और चैप्टर वाइज होंगे। ठीक है, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का सिलेक्शन किया गया है। इसी तरह अगर आपको मान लीजिए आपका लगता है कि मेरा अकाउंट ऑडिट तैयार हो गया है, तो आप ऑडिट के इतने ही क्वेश्चन मात्र निन्यानवे रुपये में, इस तरह किसी भी सब्जेक्ट के, जो कॉमर्स रिलेटेड छः सब्जेक्ट हैं, उन किसी भी सब्जेक्ट के आप पेपर हमसे बाय कर सकते हैं, मात्र नाइन्टी नाइन रुपये में अवेलेबल है। वेल, ये तो हो गई क्वेश्चन बैंक की बात। अगर मान लीजिए आपके पूरे सब्जेक्ट्स की, सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी हो चुकी है, तो आप हमारे टू फोर्टी नाइन वाला प्रोडक्ट देख सकते हैं। एक्चुअली इसके अंदर सैम्पल पेपर्स हैं। जैसे हमें पता है कि हमारे पास पच्चीस क्वेश्चन आते हैं हर सेक्शन से, अकाउंट्स पच्चीस, ऑडिट पच्चीस, आर एस आर पच्चीस, इस तरह से छः सब्जेक्ट हैं, तो टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन आए। तो एक सौ पचास क्वेश्चन जब होते हैं तो एक सैम्पल पेपर पूरा होता है। तो हमने ऐसे पचास सैम्पल पेपर प्रोवाइड कराए हैं। अगर आप बहुत ही सीरियस तैयारी कर रहे हैं और अपने चांस नहीं गंवाना चाहते और जॉब लेना चाहते हैं, तो बिल्कुल एडवाइस करूंगा कि आप ये पचास सैम्पल पेपर्स परचेज़ कीजिए और मात्र टू फोर्टी नाइन रुपये में अवेलेबल है। यानी अगर एक सैम्पल पेपर मात्र पाँच रुपये हो गया, अगर आप हिसाब लगाएं तो, और पाँच रुपये में एक सौ पचास क्वेश्चन हो गए। अबाउट that, और बहुत ही अच्छे सेलेक्टेड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे तैयारी के लिए। वेल, ये भी आपका सैम्पल पेपर रहा। इसके बाद अगर बाय द वे, अगर आप बाय द वे आप अकाउंट्स के नहीं हैं या आपको अकाउंट्स की बहुत अच्छी तैयारी करनी है, तो हमारा अकाउंट्स का वीडियो लेक्चर्स का पूरा कोर्स तैयार है और मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है। इसके साथ अगर आप ये फोर नाइन्टी नाइन का कोर्स लेते हैं तो हमने आपको सैम्पल पेपर्स फ्रीली प्रोवाइड कराए हैं। जो सैम्पल पेपर्स टू फोर्टी नाइन की वर्थ के थे वो भी हमने फ्रीली प्रोवाइड कराए हैं। तो जस्ट अगर नेट देखा जाए तो नेट ये कोर्स आपका टू हंड्रेड का ही हो गया, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टू हंड्रेड या टू फिफ्टी का हो गया, इनफैक्ट टू फिफ्टी रुपी का हो गया।
तो जस्ट हम मैं ये चाहता हूँ कि आप अकाउंट्स पढ़ें और अच्छे से पढ़ें और इसके अंदर 150 से ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स हैं। एक एक चैप्टर को 10-10 12-12 वीडियो लेक्चर्स में इन डेप्थ स्टडी कराया गया है। अगर आप इनको देखने के बाद अकाउंट्स के पेपर लगाते हैं, अकाउंट्स के वीडियोज़ हमारे तैयार हैं इस महीने और आने वाले महीनों में और वीडियोज़ तैयार होते चले जाएंगे। सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो सारे कोर्स आपको पूरे पूरे अवेलेबल मिले, जस्ट आप जा सकते हैं। और ये सब हमारे Commerce Point app पे मिलेगा। बाय the way आपको कोई दिक्कत आती है तो पे आप हमें। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन टिमिंग व लेडिंग के संबंध में सत्य नहीं है। तो देखो टिमिंग और लेडिंग पहले आपको समझना पड़ेगा, फिर ही आप ऑप्शन से पढ़िए। देखिए होता क्या है कि जैसे अगर किसी आदमी को कैश में गड़बड़ करनी हो तो उसके बहुत तरीके होते हैं। जैसे आप सेल्स करो तो मत करो, आप परचेज़ मत करो पर ज़बरदस्ती परचेज़ का बिल बना दो, आप दस लोगों को वेजेस दो लेकिन पंद्रह लोगों को लेबर शो करके पैसा उड़ा दो, खर्चा करो मत। कैश में गड़बड़ करने के जो गबन के प्रकार होते हैं, मैं अभी इस वीडियो के लास्ट में भी बताऊंगा, उसमें बहुत सारे तरीके होते हैं। उसमें एक पॉपुलर तरीका है जो देखा गया है वो होता है टिमिंग और लेडिंग। अब उसमें क्या होता है, जैसे मान लो कि मुझे ए आदमी ने पैसा दिया और मान लो उसने मुझे पचास हज़ार रुपये दिए और मैं कैशियर हूँ और मुझे पैसे की ज़रूरत थी, अब मुझे पैसे खाने थे, वो मैं पचास हज़ार रुपये खा गया। अब ए ने तो पैसे दे दिए, अब मैं क्या करूँगा, बी मुझे पैसे देगा, हाँ सपोज करो बी मुझे पैसे देगा, तो वो क्या करूँगा मैं ए के खाते में जमा कर लूँगा। मान लो कहानी मान लो कि बी से भी पचास हज़ार ही बाकी थे हमारे, तो उसने जो पैसे दिए वो ए से मैं जमा कर दिए, इसका मतलब मैंने बी वाले खा गया। आप इसके बाद मुझे जब सी ने पैसे दिए, सी ने पैसे दिए तो वो मैंने बी के अंदर जमा कर दिए। ऐसे क्या होता है कि अपन आते इस बंदे से या जमा पिछले वाले बंदे में दिखाते हैं, तो कभी क्या होगा ए से पूछा जाएगा तो उसके आ गए हमारे पास भी हिसाब में बोलेगा हाँ भाई आ गए, बी के आ गए कि हाँ साहब आ गए, तो इस तरह से होगा। तो जो लेटेस्ट बंदे से आए हुए होते हैं पैसे वो हमारी जेब में लगातार, हमारा फ्रॉड क्या होता है छुपा हुआ रहता है, एक बार के लिए अगर सेठ इंक्वायरी भी करता है तो पता नहीं चलता है। तो अब जो ये होता है टिमिंग एंड लैडिंग, इसको लैपिंग भी बोलते हैं। अब यह नकद प्राप्तियों के जानबूझकर दुरुपयोग के परिणाम स्वरूप होता है, ये बात सच है। मतलब आप क्या कर रहे हो, जानबूझ के जो कैश रिसिप्ट है उसको मिस अप्रोप्रिएट कर रहे हो, दुरुपयोग कर रहे हो। यह नकद प्राप्तियों से जुड़ा हुआ है, डेफिनेटली टिमिंग और लैडिंग का संबंध या लैपिंग का संबंध कैश रिसिप्ट से है। यदि एक ही व्यक्ति नकद प्राप्तियां और नकद भुगतान करता है तो टिमिंग व लैडिंग मौजूद होने की संभावना उत्पन्न हो जाती है। ये कथन थोड़ा सा इसको अभी होल्ड पे रखते हैं। इसमें वैसे लिखा है कि अगर किसी एक ही आदमी को आप पैसे लेने का काम भी दे दोगे और पैसे देने का काम भी दे दोगे तो टिमिंग लैडिंग हो ही जाएगी या चांसेस बढ़ जाएंगे। इसको अभी होल्ड पे रखते हैं। चौथा लिखा है कमी या धोखाधड़ी को छुपाने के लिए आमतौर पे बैंक और पुस्तक राशियों को निरंतर समान रखने की कोशिश करता है ताकि बैंक समाधान अनियमितता का पता न लगा सके। तो ये भी होता है, मतलब वो जो कैशियर है वो तो फ्रॉड करने में उतारू है, तो वो क्या करेगा, इस तरह से चीज़ें करेगा, मेंटेन करेगा। एक तो पिछले डेटर के खाते में जमा कराता रहेगा, दूसरा वो बैंक में भी टाइम टू टाइम पैसे जमा कराता रहेगा ताकि वहाँ से भी कोई डिफरेंस या बहुत फ्लक्चुएशन ना दिखाई दे। तो ये मतलब जो कांड ही करने पे तुला हुआ है तो फिर तो वो सारी चीज़ें बहुत चीज़ें करता है। तो ये भी वन ऑफ दैट चीज़ है। तो जो सी है, सी इसमें कमज़ोर ऑप्शन है कि जिसको अगर प्राप्ति का काम और भुगतान का काम एक ही आदमी को दोगे तो टिमिंग लैडिंग क्रिएट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ये कथन सत्य नहीं है। बाकी ये बातें तीनों सत्य हैं कि ये, ये प्राप्तियों से संबंधित है, ये प्राप्तियों के दुर्विनियोग से संबंधित है या मिस अप्रोप्रिएशन संबंधित है। और इसमें कोशिश की जाती है कि डेटर्स के खाते में भी टाइम टू टाइम पैसा जमा कर दिया जाए, बैंक के खाते में भी टाइम टू टाइम बैंक में भी वही पैसा उससे लेके फिर पहुंचा दिया जाए, खाते में जमा कर देंगे फिर बैंक में पहुंचा देंगे, ताकि बैंक रिकन्सिलेशन में या डेटर रिकन्सिलेशन में या कंफर्मेशन के टाइम में चीज़ें पकड़ में ना आए। तो ये चीज़ें होती हैं। एक बार इस स्क्रीन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इसमें मैंने जैसे बताया कि किसी ग्राहक से प्राप्त धनराशि को गायब कर देना तथा दूसरे ग्राहक से प्राप्त राशि को पहले ग्राहक के खाते में, तीसरे वाले से प्राप्त राशि को दूसरे खाते के ग्राहक में जमा कर देना, इस प्रकार से इस क्रम को जारी रखना, इस क्रम को लैपिंग या टिमिंग और लैडिंग कहते हैं। और ये कैश को मिस अप्रोप्रिएट या कहें रोकड़ के गबन का एक तरीका है। रोकड़ के गबन के बहुत तरीके होते हैं। अब क्या सिखा रहे हो, मैं बता रहा हूँ होता है और मुझसे ज़्यादा आपको पता है। चलो, आ, लेखांकन के मौलिक सिद्धांतों की अज्ञानता के कारण उत्पन्न होने वाली त्रुटियों को कहा जाता है। तो एक ये होता है कि जब आप खातों की जांच करने जाते हो तो वहाँ पे आपको हो सकता है कि त्रुटियाँ यानी एरर्स दिखाई दें, और हो सकता है वहाँ पे आपको फ्रॉड दिखाई दें। वैसे ऑडिटर से उम्मीद की जाती है कि वो एरर्स, एरर्स तो होते हैं एक तरह से निर्दोष गलतियाँ, मतलब जहाँ जानबूझ के सामने वाला गलती नहीं करना चाहता पर गलती हो जाती है। फ्रॉड तो आप जानते हो कि वो बहुत कैलकुलेट करके या मिली भगत के साथ वो करता है। खैर बात करें एरर की तो मैं एक बार आपको सारे एरर समझा देता हूँ, क्योंकि मैं MCQ के थ्रू ही वीडियो एक्सप्लेन, मतलब टॉपिक एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो चूक की त्रुटियाँ तो क्या होता है कि जैसे कोई एंट्री है और वो चढ़ने से रह गई तो उसको बोलते हैं भूल की त्रुटि या चूक की त्रुटि। सिद्धांत की त्रुटि, अब जैसे क्या होता है अकाउंट्स में एक्सपेंसेस दो तरह के होते हैं। एक होते हैं रेवेन्यू एक्सपेंसेस जो रूटीन होते हैं, रेवेन्यू रूटीन याद कर लो, और एक होते हैं कैपिटल एक्सपेंसेस, उसको कभी कभी होते हैं, वो कैपेक्स भी बोलते हैं। एक तो जब कोई खर्चा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है लेकिन उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर की तरह रिकॉर्ड कर लिया जाए, या कोई खर्चा कैपिटल एक्सपेंडिचर है पर उसे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की तरह रिकॉर्ड कर लिया जाए, यानी आपको रेवेन्यू और कैपिटल में भेद बतानी है, या कोई पर्सनल खर्चा है उसको आप बिजनेस का खर्चा मान लो, या कोई बिजनेस का खर्चा है उसको पर्सनल खर्चा मान लो, तो यानी आपको पर्सनल एक्सपेंडिचर क्या होता है और बिजनेस एक्सपेंडिचर क्या है इसकी समझ नहीं है, तो इसका मतलब है आपके प्रिंसिपल्स कमज़ोर हैं। प्रिंसिपल्स यहाँ पे सिद्धांत है, मतलब है कि आपके सिद्धांत कमज़ोर है, तो ये सैद्धांतिक त्रुटियाँ कहलाती हैं। तो ये क्वेश्चन में यही क्वेश्चन था, इसका आंसर भी यही है कि अगर किसी व्यक्ति में लेखांकन के जो मूल सिद्धांत होते हैं, जैसे ये सिद्धांत होते हैं, आने वाले को डी आर करो, जाने वाले को सी आर करो, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को पी एंड एल में दिखाओ, कैपिटल एक्सपेंडिचर को बैलेंस शीट में दिखाओ, पर्सनल एक्सपेंसेस को ड्राइंग की तरह ट्रीट करो, ये सब बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं। अगर किसी में इसकी भी अज्ञानता है तो जो एरर वो कर देता है वो होता है एरर ऑफ प्रिंसिपल। इसके अलावा दो त्रुटियां और हैं, प्रतिपूरक या क्षतिपूरक त्रुटियां, ये और हिसाब की त्रुटियां, ये अगले उसमें आएंगी तो मैं वहाँ सबको समझा दूंगा, ठीक है, अगले क्वेश्चन में आने वाली।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है जब दो या दो से अधिक त्रुटियां होती है जो एक दूसरे को सटीक रूप से संतुलित कर देती है तो कहलाती है। अब क्या होता है, कई बार एरर होती है जोड़े में। जैसे मान लीजिए कि मैंने डी आर साइड का जोड़ दस हज़ार रुपये कम लगाया और मान लीजिए कि मैं किसी एंट्री का दस हज़ार अमाउंट क्रेडिट में पोस्ट करना भी भूल गया। तो अब देखो यहाँ से मुझसे दो गलतियाँ हुई हैं। एक तो मैंने डेबिट साइड की जोड़ गलत लगाई दस हज़ार रुपये की, वो एक गलती थी, और एक क्रेडिट साइड में मैं पोस्ट करना भूल गया, वो भी एक गलती थी। लेकिन इससे क्या होगा, जब आप अगर अकाउंट्स के हैं तो समझ जाएंगे, जब ट्रायल बैलेंस बनेगा तो मैच हो जाएगा। मतलब जैसे वो मैच तो होना चाहिए था मान लीजिए दो लाख रुपए इधर और दो लाख रुपए इधर से, लेकिन जो मैंने डबल मिस्टेक की उसमें वो एक लाख नब्बे हज़ार रुपये डी आर साइड का जोड़ाएगा, एक लाख नब्बे हज़ार सी आर साइड का जोड़ाएगा, मैच हो जाएगा। मतलब ट्रायल बैलेंस मैच हो जाता है तो हम मान लेते हैं, मान लेते हैं कि हम मैथमेटिकली करेक्ट हैं, लेकिन गलती तो हमसे हो ही गई, गलती तो हमसे हो ही गई। ये इसको आप दूसरे एग्जाम्पल समझो कि मान लो हमें कहीं पे नौ बजे रिपोर्ट करना था, दो लोगों को, मुझे और मेरे दोस्त को नौ बजे रिपोर्ट करना था। अब मैं भी नौ दस पे पहुंचा और वो भी नौ दस पे पहुंचा, तो कहने को तो बोलेंगे हम दोनों सर एक ही टाइम पे तो आए। अबे एक ही टाइम पे तो आए क्या, आए तो गलत ही हो, पर इससे क्या हो गया कि थोड़ा सा कॉम्पनसेट हो गया, या तो दोनों को जूते पड़ेंगे या दोनों ही बच जाएंगे, मामला कॉम्पनसेट हो जाएगा। मैं टाइम पे होता, वो लेट आता तो वो जूते खाता, उल्टा भी हो सकता था। ठीक है, तो आपके कॉम्पनसेटिंग एरर ऐसे एरर होते हैं जो आपकी एक गलती को दूसरी गलती से वो छुप जाता है, तो वो क्षतिपूरक अशुद्धियाँ या प्रतिपूरक अशुद्धियाँ कहलाती हैं। इसके अलावा एरर का चौथा टाइप होता है, मतलब बहुत सारे एरर हो सकते हैं, पर एक बेसिकली चार टाइप के एरर माने जाते हैं। ये जो चारों स्क्रीन पर आ रहे हैं वही चार मेन माने जाते हैं। चौथा होता है हिसाब की त्रुटि, तो वही होता है कि जैसे आपको आपका बिल है, परचेज परचेज का बिल है मान लीजिए आठ हज़ार का, और आपने उसकी एंट्री चढ़ा दी आठ सौ रुपये से, परचेज अकाउंट में भी आठ सौ की एंट्री कर दी, क्रेडिट अकाउंट में भी आठ सौ की एंट्री कर दी, तो ये हिसाब की त्रुटि हो गई। आपको डी आर साइड में कोई अमाउंट पोस्ट करना था, आपने सी आर साइड में पोस्ट कर दिया, एक पेज से दूसरे पेज पे जा रहे थे वहाँ गलती कर दी, तो इस तरह के हिसाब की त्रुटियाँ होती है। तो अभी जिस एरर के बारे में इन्होंने पूछा था, उन्होंने कहा था कि जब हमसे दो या दो से ज़्यादा त्रुटियाँ होती हैं और ऐसी गलतियाँ होवे कि दूसरी अशुद्धि छुप जाए, उसको वो सटीक रूप से आपका ट्रायल बैलेंस बैठ जाए, ऐसी अशुद्धि होती है प्रतिपूरक या क्षतिपूरक अशुद्धि। ठीक है, आप वीडियो को थोड़ा स्पीड 1.25x पे या 1.5x पे कर लिया करो, क्योंकि मैं बहुत धीरे बोलता हूँ, तो आप अपना वो 1.25 या 1.5 जिस पे आप कंफर्टेबल हो वो कर लिया करो। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा धोखाधड़ी का प्रकार है? नकदी का दुरुपयोग, बिल्कुल लोग कैश का गबन करते हैं, कैश का घपला करते हैं, खातों में हेरफेर करते हैं, माल का दुरुपयोग करते हैं, ये सभी बिल्कुल सर, ये सारे के सारे धोखाधड़ी के प्रकार हैं। अभी धोखाधड़ी के मैं आपको छः प्रकार बताऊंगा, तो ये देख लीजिए आप आ, कि मतलब गड़बड़ करने वाला अगर गड़बड़ करना चाहे तो कहाँ कहाँ गड़बड़ कर सकता है। वो कैश में गड़बड़ कर सकता है, जैसे मैंने कहा कि सेल के बिल छुपा ले, परचेज बोगस, बोगस मतलब झूठी परचेज दिखा दे, माल का गबन है, आप माल उठा के ले जाओ, अगर खास करके थोड़ा हल्की आ, हल्के वज़न वाला माल है तो मतलब मैं आपको नहीं कह रहा हूँ आपको करने के लिए, पर लोग माल का गबन या घपला कर लेते हैं, संपत्तियों का गबन सकता है। इसके बाद सुविधाओं का गबन है, इसका अगला एग्जाम्पल आएगा। Fraud of labour, fraud of labour में क्या होता है कि जैसे आ, आप दुकान पे बैठे हैं या मान लीजिए आप कंपनी में मैनेजर हैं, कंपनी में मैनेजर हैं और आपने एक आदमी रखा कंपनी के लिए कह के, और आप उससे घर का काम करा रहे हो, अपने बच्चे की ट्यूशन होमवर्क करवा रहे हो या अपना ही कुछ पर्सनल काम उससे करवा रहे हो। तो अब हो क्या रहा है, आप उस बंदे का बिल तो उठवा रहे हो कंपनी से और उसको यूज़ कर रहे हो आप अपने घर पे, तो एक तरह से आप श्रम का गबन कर रहे हो, ठीक है। और गड़बड़ करने का एक तरीका होता है हिसाब किताब में गड़बड़ करना, उसमें दो तरीके से गड़बड़ होती है। कुछ लोग, कुछ इसमें भी एजेंडा होता है, अगर आपका एजेंडा इस तरह का है तो कई बार आप लाभ जितना हो रहा है उससे आप ज़्यादा दिखाते हो, जैसे आपका छः लाख लाभ हुआ तो आप नौ लाख दिखा रहे हो, और आपका दूसरा एजेंडा हो सकता है तो उसमें लाभ जितना आपका मान लीजिए पच्चीस लाख लाभ हुआ तो आप सत्रह लाख ही शो कर रहे हो। अधिकतर आपको लग, लगता होगा कि लोग प्रॉफिट को कम करके शो करते हैं, पर ऐसा नहीं है। अब याद रखिएगा, बीइंग एन ऑडिटर अलग अलग पर्पज़ अलग अलग मकसद से कभी कभी प्रॉफिट को इन्फ्लेट, इन्फ्लेट मतलब होता है बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है, और कई बार प्रॉफिट को दबा के या सप्रेस करके दिखाया जाता है, और दोनों के अपने अपने उद्देश्य हुआ करते हैं। तो ये गबन के छः प्रकार होते हैं। तो अभी जैसे क्वेश्चन ये था कि इनमें से कौन सा धोखाधड़ी का प्रकार है, तो मैंने कहा ना जैसे नकद का पैसा, नकद गायब करना, माल गायब करना, खातों में छेड़छाड़ या हेरफेर करना, ये सब धोखाधड़ी के प्रकार हैं। तो धोखाधड़ी या गबन कह लो। इसके बाद आज का आखिरी क्वेश्चन है, सरकारी टेलीफोन का घरेलू उपयोग। अब आप सोचो, मैं आपके ऊपर छोड़, जैसे मान लीजिए अभी तो मोबाइल का ज़माना आ गया है और कॉल रेट्स बिल्कुल पैसे लगते ही नहीं है, इंटरनेट का ही पैसा लगता है। पर पहले मान लीजिए आप एक पुराने ज़माने में जी रहे हैं जहाँ पे एक कॉल करने के मान लो दस रुपये लगते हों, तो अब आप एक सरकारी ऑफिस में बैठे हो और उसका घर पे आप आधा आधा घंटा घर पे बात कर रहे हो, तो आप क्या कर रहे हो? तो आप दुरुपयोग तो कर ही रहे हो, तो किसका कर रहे हो? रोकड़ का नहीं, माल का नहीं, श्रम का नहीं, सुविधा का। आप जो दुरुपयोग कर रहे हैं वो है सुविधा का। इस संपत्ति का गबन, संपत्ति का गबन तो ये समझो कि कोई आ, आपके व्यापार में चीज़ है, मान लीजिए आपके कॉलेज में फर्नीचर पड़ा है, आप फर्नीचर उठा के घर ले जाओ, गायब ही कर दो, तो वो होता है। अलमीरा पड़ी है, वो अलमीरा उठा के ले जाओ, कंप्यूटर पड़ा है, कंप्यूटर उठा के ले जाओ, तो ये तो संपत्ति के, संपत्ति का गबन ही होता है पूरा। एक तो उपयोग होता है लेकिन आपने गायब ही कर दिया तो संपत्ति का गबन होता है। लेकिन जो ताज़ा एग्जाम्पल लिखा हुआ था कि जहाँ सरकारी टेलीफोन है, आपको ऑफिशियल कामों से उसे यूज़ करना चाहिए, लेकिन आप उसे घर के काम से यूज़ कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप सुविधाओं का दुरुपयोग कर रहे हैं। जैसे आप कई बार मामले सुनते होंगे कि है ना, सरकारी कार में फलाने जी की पत्नी सब्जी खरीदती हुई पकड़ी गई, तो कार सरकारी थी, पेट्रोल सरकारी, ड्राइवर सरकारी, और भाभी जी के उसके अंदर जाके सब्जियां खरीद रही हैं, पार्लर जा रही हैं और मान लीजिए ये चीज़ें प्रकाश में आ गई तो क्या कहा जाएगा कि सुविधाओं का दुरुपयोग का मामला है, ये सुविधाओं का गबन है। एम्बेजलमेंट भी बोलते हैं या एक मिस अप्रोप्रिएशन भी प्रॉपर वर्ड है, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ फैसिलिटीज़ या मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एमिनिटीज़। ठीक है सर, तो होप वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कीजिए, थोड़ा मुझे हौसला मिलता है कि लाइक कितने आए हैं। कुछ आ, अच्छा लगा करे, ख़राब लगा करे तो कमेंट कर दिया करो। कुछ और सीखना सिखाना हो तो बोल दिया करो, व्हाट्सएप नंबर लगातार स्क्रीन पे आता है, बोल दिया करो। और ये है मेन तो पढ़ाई करते रहो, ये सारे काम करो मत करो तो पढ़ाई वढ़ाई तो करता रहा करो। और ख़ुद का कंपटीशन जब ख़त्म हो जाए, खुद का एग्ज़ाम क्रैक कर लो, तो फिर ये वीडियो अपने जूनियर्स के साथ शेयर कर देना। चलिए, ओके बाय।